बिहार इस समय पूरी देश में चर्चा का भी से बना हुआ है वज़ा दो है पहली वज़ा यह है कि कल नितीश कुमार इंडिया गटबंधन से नाता तोड़ कर एक बार फिर इंडिये के साथ हो लिया और नवई बार बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में सपत ग्रहाण कर दूसरी वज़ा यह है कि तेजस्वी का साथ छोड़ने के बाद नितीश कुमार अब एक्शन मोड में आ गया है जिसको लेकर अब पूरी बिहार में बवाल मच गया है लोग अब नितीश कुमार को लेकर निशाना भी शाद रहे हैं खेर चलिए अब हम आपको पूरी घट से पूस्टाच चल रही है पूस्टाच के दोरान CRPF के 15 जवान ED ऑफिस के अंदर पहुचे हैं बाहर भी स्वक्षा कड़ी कर दी गई है लालू की समर्थकों में बुस्टा देखने को मिल रहा है केंदर के खिलाफ नारे बाजी हो रही है लोग कह रहे हैं कि बिहार सरकार से बाहर होने के अगले ही दिन लालू यादो पर एक्षन होने का आखिर मकसद क्या है बता दें कि लालू यादो सुबा 11 बजे बेटी मीरसा भारती के साथ ED का आफिस पहुचे थे लेकिन उनको बाहर ही रोग दिया गया जिसके बाद सियासत और गर्मा गई लालू यादो से ED की पोस्टाज पर लालू यादो कि बेटी रोहिडी अशारी ने नाराजगी जाहिर करते हुए सोसल मीडिया पर एक पोस्ट सेर किया है रोहिडी ने सोसल मीडिया पर अपने पोस्ट में लिखा है in human behavior by ED officers same on you and yours आका सबको पता है पापा की हालात बिना सहारे चल नहीं स आप लोग मेरी मदद करें मेरे पापा को अगर आज कुछ हुआ तो इसका जिम्मेदार गिर्गिट के साथ साथ CVI और ED और उनके मालिक होंगे चलिए अब आपको बताते हैं कि आखिर जमीन के बदले नौकरी का मामिला क्या है तो आपको बता दें कि 2004 से 2009 तक भारती पासा होने पर लालू सहीत उनकी परिवार की ऊपर ED ने मामिला दर्ज किया था जिसकी एक बार फिर से फाइल खुल गई है और लालू से पूस्टाच की जा रही है लोगों का मानना है कि आज लालू की गिरहतारी भी हो शकती है वसे आपको क्या लगता है कि लालू की ऊप